देश में ओमिक्रॉन के मामलों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। गुरुवार को चौदह लोगों में कोरोना के नए वेरिएंट की पुष्टि हुई। इनमें से कर्नाटक के पांच, राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली और तेलंगाना के चार चार और गुजरात के एक केस है। इसी के साथ देश में ओमिक्रॉन संक्रमितों की संख्या सतासी हो गई है। इसमें सबसे अधिक महाराष्ट्र में बत्तीस केस है। इनमें से पच्चीस संक्रमण से उबर चुके हैं। ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों के बीच गुरुवार को केंद्र गृह सचिव ने समीक्षा बैठक की है। समीक्षा बैठक में तमाम मुद्दों पर चर्चा हुई। तो दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने बताया कि राष्ट्रीय राजधानी में अभी तक कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन के दस मामले सामने आए हैं और उनमें से किसी की हालत गंभीर नहीं है। ओमिक्रॉन के सभी मरीजों की हालत स्थिर बताई जा रही है। वहीं कर्नाटक की हम बात करें तो कर्नाटक के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर सुधाकर के ने कहा है कि राज्य में ओमिक्रॉन के पांच मामलों की पुष्टि हुई है। सभी पांच मरीजों ने कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज ली हुई है। राज्य में अब तक आठ लोग ओमिक्रॉन से संक्रमित हुए हैं। वहीं तेलंगाना स्वास्थ्य विभाग ने बताया कि राज्य में चार लोगों में ओमिक्रॉन की पुष्टि हुई है। इनमें से तीन केनिया के हैं और एक भारतीय मूल का है। वहीं गुजरात की हम बात करें तो गुजरात में मेहसाणा जिले की विजयपुर तहसील के एक गांव में इकतालीस वर्षीय महिला स्वास्थ्यकर्मी कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन स्वरूप से संक्रमित पाई गई थी। ओमिक्रॉन के कुल कितने मामले हैं ये भी जान लेते हैं। सतासी मामले बताए जा रहे हैं। महाराष्ट्र में बत्तीस, राजस्थान में सत्रह, दिल्ली में दस, कर्नाटक में आठ, तेलंगाना में सात, केरल में पांच, गुजरात में पांच, पश्चिम बंगाल में एक, आंध्र प्रदेश में एक और चंडीगढ़ में एक। वहीं केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने देश के विभिन्न हिस्सों में कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन के मामले सामने आने की खबरों के बीच देश में कोविड 19 की स्थिति की समीक्षा की है। गृह मंत्रालय के एक प्रवक्ता ने कहा है कि कोविड 19 स्थिति से निपटने के लिए सभी केंद्र शासित प्रदेशों की स्वास्थ्य संबंधी तैयारियों की भी समीक्षा की गई है।